ये गाईज, कॉंग्रेटुलेशन्स तु यू अल, चंद्रयान 2 मिशन लॉंज हो चुका है, हलाकि ये मिशन अभी कंप्लीट हुआ नहीं है, इसको अभी चंद्रमा तक पॉशना है, फिर बहुत ही डेलिकेसी से रोवर को चंद्रमा की धरती पे उतारना है, वो मुश्किल क जादा अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है, जितना हम एक्सपेट कर रहे थे, इस वीडियो में हम जानेंगे, इस पूरे मिशन के कुछ इंपोरेंट पॉइंट्स के बारे में, और विजार डाउट, अलोट तो अलोट तो डिसकर्स, एज अलवेस, लेट स्टार्ट, दे के लिए, कुछ दिनों के लिए, चंद्रयान 2 धर्ती को औरविट करेगा, फिर इवेंचुली, मून को औरविट करना स्टार्ट कर देगा, और फिर जो मारा रोवर है, वो चंद्रमा की धर्ती पे पहुचेगा, तो आप दे सकते हैं, बहुत ही जादा खुबसूरत अस्व जब विक्रम लैंडर चंद्रमा की धर्ती पर लैंड करेगा, और प्रग्यान नाम का रोवर, इस रोवर है प्रग्यान रोवर, वो चंद्रमा की धर्ती पर चलेगा, नाव अविएसली यह बहुत ही जादा बड़ी बात है, इंडिया के लिए अब तक बस तीन देश या द इसरा देश, इंडिया चौथा देश यहाँ पर बन सकता है, इससे पहले आप अगर सोचें के इसराइल का भी एक मिशन था, वो रोवर नहीं था, वो बेसिकली एक लैंडर था, तो आप टेखनीकली कह सकते हैं के इसराइल चौथा कंट्री है, जिसने लैंडर को चांद प सता पर, एक तो है इंडिया का फ्रेंडली कंट्री, जपैन और दूसा देश है ग्रीस, आप समझ गए होंगे वैसे के ग्रीस का मिशन यहाँ पर काभी छोटा होगा, जपैन का मिशन यहाँ बहुत ही इंपॉर्ण होने वाला है, जपैन का मिशन चंद्रमा की सता पर पहु क्योंकि जपैन की जो प्रैवेट इंडस्ट्री है, वो वहाँ पर उनकी स्पेस एजनसी को काफियत तक हेल्प कर रही है, टोयोटा जो एक जैपनीज कंपनी है, उन्होंने ओपनली ओफर किया जैपनीज गवर्मेंट को के हम रोवर बनाएंगे, इससे बेसिकली उनका प् नहीं है, शायद इस ले नहीं थी क्योंकि उनके पास इसकी अभी एक्सपर्टीज ही नहीं है, उनके पास अभी ऐसी कोई रीसर्च ही नहीं है, मगर आप दे सकते हैं, जो जपैन का रोवर होगा, इट विल बी क्वाइट इंप्रेसिव, मगर फॉर टाइम बिंग, इस रो रोवर निकल रहा है, और उसके बाद ये चंदरवा की सता पर काम करेगा, 14 डेस तक, उमीद की जा रही है कि 14 दिन तक ये जंदा रहेगा, उसके बाद मून में जो हॉस्टाइल क्लाइमेट है, उसकी वज़े से हो सकता है कि ये काम करना बंद भी कर दे, ना अगर हम इतिह आज देखें तो अब तक बस 3 देश हैं, जिन्होंने रोवर चंदरवा की सता पर पहुचाया है, उन में से सबसे बला कंट्री जो सोविएड यूनियन था, उनका पहला रोवर चंदरवा की सता पर था, लोन कोदवान, लोन कोदवान अपना पर मिशन का नाम था, और ये आपके सामने वो Russian rover है, इसका एक replica है, जो Russia ने चांद पर भेजा था, आप दे सकते हैं, it is quite fascinating, 1970s में Russia ने कर लिया था, उसके बाद USA ने कई साल बाद एक और rover भेजा, now 2019 में जो हम ये कर रहे हैं, ये भी एक बहुत ही ज़रा impressive feat है, हमारे Prime Minister ने ये का है, कि चंदरयान 2 जैसे efforts से, जो future generation हैं, जो youngsters हैं, वो प्रोच साहित होंगे to discover space, वो इस वो में काम करना चाहेंगे, और इससे जो overall science में advancement है, उसमें भी काफी बढ़ोतरी होगी, और Indian Prime Minister के अलावा, internationally भी बहुत सारी space agencies, चंदरयान 2 को काफी appreciate कर रही है, इसराइल की तरफ से obviously, एक बहुत ही अच्छ आया है, इसराइल to moon, जो इसराइल का moon mission है, जिसके अंडर bearishit को launch किया गया था, इन्होंने ये काए कि चंदरयान 2 lifted off successfully, and it is on its way to the moon, congratulations to our Indian colleagues, we look forward to more of your successes, चंदरयान 2 is particularly intriguing, as it will go to moon's south pole, to find out more about lunar water, अब इसराइल की तरफ से मैं कहूंगा, बहुत जादा एक अच्छी statement आई है, whereas NASA NASA की तरफ से जो statement थी काफी अजीब सी थी इसको, हलांकि Indian media कवर कर रहा है कि देखिए, NASA ने congratulate किया ISRO को, मगर आप जो पूरी statement दिखाऊगे तो वहाँ पर आपको देखेगा, कि NASA ने आपे कावी छोटा one भी दिखाया है, देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है, congratulations to ISRO on the launch of च चंद्रयान 2 में हम लोगों ने NASA का जो deep space network है, उसको भी कुछ phases में इस्वाल किया है, तो NASA ने यहाँ पे उसको भी specially mention किया, और उसके बाद एक बहुत ही अजीब सी बाद लिखी, यह कहते हैं कि, we look forward to what you learn about the lunar south pole, where we will send astronauts on our Artemis mission in a few years, recently NASA ने announce किया है, Artemis mission जिसमें 2024 तक, वो लो तो American astronauts को चांद की धर्ती पर लेके जाएंगे, तो उनका plan यही है कि, जहाँ पे चंद्रयान 2 जा रहा है, Moon का South Pole, वहाँ पर ही अपने astronauts को भेजें, तो यहाँ पे NASA ने मैं कहूंगा, यह खे दिया है, कि अभी आप जहाँ पे अपना rover भेज रहे हैं, कुछ साल बाद हम वह जुमन भींग्स बेजने वाले हैं, तो यह कुछ ऐसा ही है, मान लीजे, कोई गरीब कॉलिज से कोई लड़का उसने टॉप कर लिया हो, और वहाँ पे कोई अमीर आदमी जाए और कहें के ठीक तुमने टॉप तो कर लिया है, मगर स्टेशनरी तो हमारी इसमाल करी है, तो म आप कह सकते हैं, Mission, Space Mission, Space Probe, अंत्रिक्ष में जा रहा है, उसको दिषवध आती है, कि basically आप कहाँ पे हो, कहाँ पे जाना है, आप इसको बहुत ही simple भाशा में, बहुत ही simple भाशा में कह सकते हो, कि एक type का Space GPS टाइप का होता है, इसे basically आपको guidance में help मिलती है, नाव नासा का जो Deep Space Network है ये नोंने काफी मैं काऊंगा investment के साथ बनाया है ये आपको तीन बहुत ही important locations में मिलेगा धरती पर ये आप दे सकते हैं ये website है नासा के Deep Space Network की और इनकी जो satellites है एक तो है Madrid, Spain में एक है USA में फिर है Canberra, Australia में तो इससे क्या होता है कि नासा दुनिया के क कर सकता है किसी को भी इसरों का भी Deep Space Network है मगर वो सिर्फ Bangalore-based अभी के लिए तो काफी बार हमने जो हमारे Space Missions है वहाँ पे नासा का Deep Space Network यूज किया है मगर ये को इतनी वड़ी बात नहीं है For example मैं आपको ये भी बिदा सकता हूँ कि आज के टाइम में नासा के पास proper launchers नहीं है जो International Space Station तक पहुच जाए नासा बार-बार रशिया के जो स्वेज rockets है उनको यूज करता है उसके जरी अपने astronauts को International Space Station ने पहुचाता है मगर आपने कभी Russian Space Agency को इस टाइप की statement देते हुए नहीं देखा होगा तो ये काफी interesting है इससे पता लगता है कि दूसरे countries किस तरीकर है सोचते हैं उनके सोचने का तरीका क्या है वहाँ पे जो संगटन है जो वहाँ पे organizations है वो करया सोचती है वहाँ पे जो media है वो किस टाइप के cartoons बनाते हैं वो किस टाइप की उनके mentality है तो इससे काफी कुछ जान ले को मिलता है मगर हमें positive रहना चाहिए यहाँ पे जो positive बात है उन पर focus करना चाहिए चंद्रयान 2 successfully launch हो चुका है प्रज्यान rover विकरम lander और moon orbiter के साथ यह बहुत ही अच्छी बात है and we should all be proud of it even though यहाँ पे मैं यह भी mention करना चाहूंगा इंडिया को यहाँ पर पहुचने में काफी दिकरते आई जो नासा यहाँ पे अभी congratulate कर रहा है इंडिया को और हमको अभी deep space network की provide कर रहा है एक time पे इसी नासा की जो government है US government उन्होंने oppose किया था Russia's transfer technology और cryogenic technology जो cryogenic engines होते हैं जो आज की time में हम use कर रहे हैं वो हम 1990s में Russia से खरीदने वाले थे मगर USA ने उस deal को block कर दिया था तो इतनी सारी मुश्किल चीजों को देखते हुए भी इस रो आगे बढ़ता गया and finally we have successfully launched Chandrayaan 2 तो congratulations to you all आपका एक काफी अच्छा gesture होगा अगर आप comment section में thank you इस रो टाइप करते हैं बहुत ही सुन्दर लगेगा and this is all I had to say in this video thanks for listening and as always God bless you all